दोस्तों, एक डिविडेंड रिच स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो हर एक क्वार्टर में अच्छे खासे डिविडेंड्स देता है। उसका 60 परसेंट का डिविडेंड पे आउट है और बहुत ही अच्छा स्टॉक है। आपने उसका नाम ज़रूर सुना होगा, उसका ब्रांड का नाम तो नहीं सुना होगा मोस्ट प्रोबेबली, लेकिन उसका नाम जो है वो ज़रूर सुना होगा, जो हमारे लिए वो अपना जो उसका प्रोडक्ट्स है उसका नाम। तो दोस्तों देखो, अस्सी रुपये पर शेयर का डिविडेंड है, उसकी फेस वैल्यू दस है और जो इसकी नॉमिनल वैल्यू है वो दस है। उसका जो हमारा फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी वन का डिविडेंड है, इनो, इन, इनकी जो डेट है वो अठारह नवंबर से चौदह दिसंबर के अंदर अंदर आपको डिविडेंड मिल जाएगा। Fifty seventh annual general meeting है, तो आपको पता है कितना ये पुराना स्टॉक है और बहुत ज़्यादा ट्रस्टेबल स्टॉक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसका जो फाइनल डिविडेंड है वो अपने शेयर होल्डर को एजीएम के अंदर इन्होंने डिक्लेयर किया और इसकी एक्स डेट अगर आप देखो तो एक्स डेट आप मान के चलो नौ नवंबर से पहले पहले आपको खरीदने का है। मतलब अगर आपने नौ नवंबर को खरीदा तो आपको डिविडेंड नहीं मिलेगा, आपने आठ नवंबर को खरीदा तो आपको डिविडेंड ज़रूर मिल जाएगा, उसके पहले भी खरीद लिया तो भी आपको डिविडेंड ज़रूर मिल जाएगा। लेकिन अगेन कहना चाहूँगा, खाली डिविडेंड की वजह से किसी भी स्टॉक के अंदर इन्वेस्ट मत करना। It is usually one day on working day of the record date. और इनकी कंपनी के बारे में बताएंगे तो ये 1964 के अंदर इनकॉर्पोरेट हुई थी और ये एफएमसीजी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी, मतलब कंट्री की सबसे बड़ी एफएमसीजी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी थी। फिर उसके बाद ये ब्यूटी केयर और हेल्थ केयर प्रोडक्ट्स के अंदर आ गई, फिर कॉस्मेटिक्स के अंदर आ गई, फिर सोप्स, डिटर्जेंट इसके अंदर भी आ गई। और ये company it is none other than P N G. तो आपने पी एन जी नाम मोस्ट प्रोबेबली कई सारे लोगों ने नहीं सुना होगा, आपने सुना है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन इसका नाम पी एन जी है। तो आपने विस्पर ब्रांड सुना है? विस्पर ब्रांड, हाँ वही वो, वो विस्पर जो पैड्स बनाती है वही चीज़ ये पी एन जी बनाती है। मतलब ये पी एन जी कंपनी का है और वो सोफी भी जो है वो पी एन जी ब्रांड का है। और बहुत सारे पर्सनल केयर प्रोडक्ट्स जो है जो एकदम फेमस है वो सारी चीज़ें पी एन जी बनाती है। आप कभी भी देखना किसी भी प्रोडक्ट पे उसके अंदर I T C लिखा होगा, I T C की ब्रांड होगी, मतलब जो हमारे पर्सनल केयर प्रोडक्ट्स है उसके अंदर I T C का ब्रांड होगा, हिंदुस्तान यूनिलीवर का होगा या फिर पी एन जी का होगा। तो ये तीन ब्रांड ही लीड करते हैं हमारे पर्सनल केयर प्रोडक्ट्स में। तो आप ज़रूर चेक करके देखना कि आप कौन सा ब्रांड का प्रोडक्ट यूज़ करते हो, आप कौन सा ब्रांड का ब्यूटी प्रोडक्ट यूज़ करते हो या फिर पर्सनल ग्रूमिंग प्रोडक्ट यूज़ करते हो। सो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और क्या आपके पोर्टफोलियो में ऐसा कोई स्टॉक है हैवी डिविडेंड पे आउट, जैसे कि देखो ये पी एन जी स्टॉक बहुत ही अच्छा डिविडेंड पे आउट करता है, वैसे ही कोई हैवी डिविडेंड स्टॉक आपके पोर्टफोलियो में है, क्या आपको डिविडेंड स्टॉक पसंद भी है या नहीं, और आप क्या इसके साथ करने वाले हो, फर्दर एनालिसिस करके लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करोगे या फिर क्या करोगे। अगर आपका पोर्टफोलियो एकदम मतलब कॉन्सेंट्रेटेड है, जैसा कि मैंने कई सारे पोर्टफोलियो रिव्यू किए हैं एंड मैंने आपको बताया है कि क्या करना चाहिए आपको, तो मैंने वो सारी चीज़ें बताई है और, और एल्स आपने पोर्टफोलियो डिज़ाइन कर दिया है, लेकिन फिर ज़बरदस्ती और स्टॉक्स उसमें ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, आपको खाली लिमिटेड स्टॉक्स ही ऐड करने हैं, बीस के आसपास के स्टॉक्स आप ऐड कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। If you have any doubt relating anything, I am always just a comment away from you.
और एक चीज़ और कहना चाहूँगा कि दोस्तों है ना, हमारा सेंसेक्स पचास हज़ार से साठ हज़ार तक पहुँच गया है और ये जो बीस हज़ार, दस हज़ार के बीच में जंप आई है ना, वो दस हज़ार की जंप आई है, उसके अंदर किस स्टॉक ने कितना ज़्यादा योगदान दिया, मतलब सेंसेक्स को पचास हज़ार से साठ हज़ार तक पहुँचाने के लिए कौन से स्टॉक ने योगदान दिया, ये जो दस हज़ार पॉइंट्स ऊपर चले गया ना, कौन से स्टॉक ने कितना ज़्यादा योगदान दिया और कौन से स्टॉक ने सेंसेक्स को नीचे खींचा है, सारी चीज़ें मैंने अपने वीडियो में बताया है, तो उसको आप स्क्रीन पर क्लिक करके आराम से एक्सेस कर सकते हो।